स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और Sunday talk के वीडियो में। और जैसे कि आप सभी क्लास 10th के हों या फिर क्लास 12 के विद्यार्थी क्यों ना हो, आप सभी क्लास 10th and 12 वाले विद्यार्थियों को उर्दू की तैयारी कराने की जिम्मेदारी Muskaan mam को होती है, जो आप देख रहे हैं कि मेरे बगल में वो बैठी हुई हैं। और Gyapan Academy में सबसे बढ़िया, मतलब Gyapan Academy में ही नहीं, मतलब पूरे भारत का, मतलब जितना भी आप यूट्यूब चैनल देख लीजिए उसमें से सबसे ज़बरदस्त लर्निंग प्लेटफॉर्म उर्दू के मामले में अगर है तो वह है Gyapan Academy. किसी भी क्लास 10th and 12 वाले विद्यार्थी जो यहाँ से पढ़ करके चले गए उनसे पूछिए, वो बताएंगे डायरेक्ट कि यहाँ से तैयारी कर लो और 95 प्लस, 95 के तो नीचे आपको सोचना ही नहीं है, 95 प्लस आपका नंबर आता है। और वो तैयारी कराने वाले Muskaan mam आपके बीच हैं। हम बहुत सारे प्रश्न जो है पूछने वाले हैं, आपके मन में जो क्वेश्चन चलता है, जो आप बहुत सारे कमेंट करके पूछते हैं, वो सारे चीज़ें मैं जो है ना एक जगह कर लिया हूँ और सारे के सारे प्रश्न को मैं लाइन बाय लाइन से Muskaan mam से पूछूंगा और वो यहाँ से आपको जवाब देंगे। हो सकता है कि जो प्रश्न मैं पूछूंगा आपके मन से मैच कर रहा हो, आपके क्वेश्चन से वो मैच कर रहा हो, वो सारे प्रश्न मैं पूछने वाला हूँ। आपको टेंशन नहीं लेना, ये Sunday talk का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और पावरफुल साबित होने वाला है। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और जैसे कि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, क्योंकि वीडियो ये जो इसके बाद बहुत सारे अपलोड होने वाले हैं। वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो मैंने तो आपको ये बता दिया कि हमारे पास Muskaan mam बैठी हुई हैं और मैं आप सभी के बीच क्लास 10th and 12 जो भी उर्दू की तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं, आपको कैसे तैयारी करना है, बिहार बोर्ड में कैसे उर्दू, सिर्फ उर्दू की बात करेंगे, उर्दू में कैसे पंचानवे प्लस लाना है, लाने की स्ट्रेटजी क्या है, क्या रूटीन प्लान है, क्या थिंकिंग प्लान है, किस तरीके से मेहनत किया जाए कि अभी जो है नवंबर से पढ़ करके दिसंबर जनवरी, ठीक है ना, और फरवरी में तो आपका एग्जाम ही होने वाला है, चाहे 10th हो चाहे 12 हो, दोनों का एग्जाम हो जाता है आगे पीछे। तो किस तरीके से नंबर ले करके आना है, ये सारे के सारे जो है ना लॉजिक और ट्रिक और सारे के सारे एजेंडा और प्रोपेगेंडा को ये समझाने वाली हैं। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि Muskaan mam आप जो हैं कि बच्चों को सबसे पहले यहाँ पर Gyapan Academy के इस Sunday talk के वीडियो में आप उन लोगों को ग्रीटिंग्स दीजिए अपने तरफ से, ताकि बच्चे को ये लग जाए कि आप बहुत सारे सवालों का जवाब देने वाली हैं। तो सबसे पहले आप सभी सुनने वाले ऑडियंस जो भी हैं, 10th हो या 12 हो, उनको सबसे पहले आप ग्रीटिंग्स दीजिए।
Thank you. तो आप जितने भी विद्यार्थी हैं, सबसे पहले तो आप 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। और आप सभी लोगों की तैयारी उर्दू की होती है, जैसा कि आप लोग जानते भी होंगे। तो इसके लिए मैं कहना चाहूँगी कि आप हमारे वीडियोस को देखते हैं, इतना ज़्यादा प्यार देते हैं, सपोर्ट करते हैं, इसके लिए मैनी मैनी thank you. और आज के इस Sunday talk के वीडियो में जो क्वेश्चन Abadat Sir हमसे पूछेंगे, हो सकता है कि वो सवाल, वो क्वेश्चन आप लोगों के मन में चल रहे हों, उन सभी सवालों का जवाब मैं कोशिश करूँगी कि दूँ और आप सभी लोग का सारा का सारा कन्फ्यूज़न क्लियर हो सके। जो आप लोगों के मन में डाउट चलते हैं उसी को देखकर जो है ना Abadat Sir हमसे क्वेश्चन करेंगे और मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आप लोगों का वो डाउट क्लियर हो सके। सो thank you.
तो जैसे कि विद्यार्थियों के मन में एक प्रश्न है कि उर्दू जो है, उर्दू माने किस ढंग से तैयारी किया जाए, चाहे टेंथ क्लास के विद्यार्थी हो चाहे ट्वेल्थ क्लास के विद्यार्थी हो, किस ढंग से तैयारी किया जाए कि आने वाला जो एग्ज़ाम हो वो बहुत ही अच्छे ढंग से एग्ज़ाम में हम मतलब जो बैठ करके अच्छे ढंग से पेपर को लिख सकें और 95 प्लस ला सकें। इसके लिए क्या लॉजिक है, क्या स्ट्रेटजी है, थोड़ा सा आप इसके बारे में बताइए।
देखिए, सभी स्टूडेंट, सभी विद्यार्थी ये चाहते हैं जी, जितने भी विद्यार्थी हैं सभी विद्यार्थी चाहते हैं कि मैं अपने एग्ज़ाम में टॉप ऑफ the best आऊँ, मेरा सबसे बढ़िया रिज़ल्ट आए।
थोड़ा सा माइक को नज़दीक कर लीजिए।
लेकिन जब बात आती है प्रयास करने की, मेहनत करने की, तो वहाँ पर जितने भी विद्यार्थी हैं ना वो ढीला पड़ जाते हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा।
मेहनत करने की बात आती है तो फिर वो जो है मेहनत करने के लिए एक्साइटेड नहीं होते हैं।
अच्छा अच्छा।
तो सबसे पहले मैं कहूँगी कि अगर आप चाहते हैं उर्दू में 95 प्लस लाना, तो सबसे पहले आप लोगों को अपने अंदर वो जुनून, वो उमंग लाना होगा, ठीक है, मेहनत करने का वो जज्बा लाना होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
दूसरा बात ये कि उर्दू ज़बान को कभी भी टफ नहीं समझना है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं समझना है कि अरे मुझे पढ़ना नहीं आता, मुझे लिखना नहीं आता, मैं कैसे लिखूँगा एग्ज़ाम में, ठीक है, मेरा बढ़िया मार्क्स कैसे आएगा, ठीक है।
जी। जी।
तो सबसे पहले उर्दू को कॉम्प्लिकेटेड समझना बंद कीजिए। अगर आप लोग को लिखने नहीं आता है, पढ़ने नहीं आता है, तो मात्र 20 दिन में आप सभी जितने भी विद्यार्थी हैं वो उर्दू पढ़ना लिखना सीख सकते हैं। ऑलरेडी मैं उर्दू फॉर बिगनर्स के सीरीज़ में एकदम स्टार्टिंग से, बेसिक से पढ़ना लिखना उर्दू को सिखाई हूँ, ठीक है। उर्दू फॉर बिगनर्स अगर आप लोग यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो आप लोग को प्लेलिस्ट मिल जाएगा जिसमें 40 वीडियो है। उन 40 वीडियो को हर रोज़, मतलब 40 वीडियो को आप लोग रोज़ दो-दो वीडियो देखेंगे तो 20 दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। 20 दिन में मात्र आप आसानी से उर्दू पढ़ना लिखना और यहाँ तक कि दूसरों को पढ़ाना भी सीख सकते हैं, ठीक है।
बिल्कुल।
और रही बात कि अभी तक आप लोग की तैयारी, मान लेते हैं कि उर्दू में आपने कुछ भी नहीं पढ़ा, ठीक है, या फिर आपने कुछ चैप्टर कंप्लीट भी कर रखा हो, मतलब बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो कि उर्दू के चैप्टर को सोचते हैं कि धीरे धीरे पढ़ते हैं, अभी तो एग्ज़ाम दूर है, ठीक है, और 2-3 चैप्टर कंप्लीट किए रहते हैं तो एग्ज़ाम करीब आ जाता है, तो सोचते हैं कि अब तैयारी किया जाए।
जी बिल्कुल, हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कि कभी तैयारी ही नहीं किए रहते हैं, उर्दू का कोई भी चैप्टर नहीं पढ़े होते हैं। तो इसके लिए मैं कहना चाहूँगी कि आप जितने भी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं, आप सभी लोग अभी भी है वक्त और लगा दीजिए अपना पूरा दम। मतलब कि उर्दू का जितना भी चैप्टर है आप लोग अभी समय है कंप्लीट कर लीजिए।
क्या बात है।
और कल से लाइव क्लास स्टार्ट हो रहा है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ क्लास का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मैं लाइव लूँगी। टाइमिंग आप लोगों को कम्युनिटी पोस्ट में कर लिख कर बता दिया जाता है, आप लोग कम्युनिटी पोस्ट देखते रहिएगा।
तो डेट और टाइमिंग आप लोगों को कम्युनिटी पोस्ट में तो पोस्ट कर ही दिया जाता है। तो जो लाइव क्लासेस चलेगा उसमें मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाइव कराऊंगी। जब आप लोग चैप्टर कंप्लीट करके रखेंगे तभी तो उन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग दे पाएंगे ना, ठीक है। वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में भी मज़ा आता है, ठीक है। तो आप लोग सबसे पहले चैप्टर कंप्लीट कर लें और उसके बाद से ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का जितना भी लाइव हो रहा है, इवन अगर आप चैप्टर कंप्लीट भी नहीं किए हैं तो भी आप लाइव क्लास में ज़रूर जुड़ें, ठीक है, ताकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से अनुमान मिलता है, ठीक है, चीज़ें जो है ना याद होते चली जाती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और उसके बाद से साथ में चैप्टर भी कंप्लीट करते रहिए, इस तरह से पता चलेगा कि हाँ इस चैप्टर से किस तरह से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है।
बिल्कुल,
तो लाइव में ज़रूर जुड़ें और बाकी बेफिक्र होकर तैयारी करें, अभी भी है वक्त, और लगा दीजिए अपना पूरा दम, जैसा कि मैं शुरू में ही बता दी, और हो जाइए पढ़ने में मगन, क्योंकि समय है बहुत कम, ठीक है।
क्या बात, ठीक। तो यहाँ पर Muskaan mam का कहना था कि अभी भी है वक्त और लगा दीजिए अपना पूरा दम। तो देखिए एक बात मैं बता रहा हूँ आप सभी विद्यार्थियों को, जैसे कि इन्होंने बताया कि जो विद्यार्थी बिल्कुल उर्दू लिखना पढ़ना नहीं जानता है, चाहे वो टेंथ क्लास में हो चाहे ट्वेल्थ क्लास में, होता यह है कि टेंथ क्लास के भी विद्यार्थी जब ट्वेल्थ क्लास में चले जाते हैं और उनको उर्दू लिखने बिल्कुल ही नहीं आता है, मतलब थोड़ा बहुत, तो टेंथ क्लास में जब वो एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं तो भाई टेंथ क्लास में आखिर उनको नंबर कैसे मिल जाता है। तो आयोग की तरफ से इतना तो प्रेफरेंस ज़रूर होता है कि थोड़ा बहुत भी लिख देता है तो उनको नंबर मिल ही जाता है, मतलब पास मार्क मिल जाता है। तो मान के चलिए कि अपने जो भी उर्दू क्लास के जो स्टूडेंट होते हैं वो थोड़ा बहुत कम भी लिखते हैं, तो मान के चलिए कि जो जांच करने वाले होते हैं वो मौलवी मौलाना लोग जो भी होते हैं या हाफिज़ या जो भी मान के चलिए कि जो उर्दू के टीचर हैं, वो लोग सोचते हैं कि बेचारा मान लेते हैं कि थोड़ा बहुत लिखा है चलो कोई दिक्कत नहीं, नंबर दे देते हैं। बट मान के चलिए अच्छा उसी तरीके से संस्कृत वालों के साथ भी होता है, तो संस्कृत वाले भी थोड़ा बहुत कम लिखते हैं, हो जाता है। लेकिन टेंथ के बाद जब ट्वेल्व में जाते हैं ना तो उन्हें थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगने लगता है। अब मैं एक बात बता रहा हूँ, जैसे कि Muskaan mam बताई कि अगर आप टेंथ का विद्यार्थी हो या फिर ट्वेल्थ क्लास का विद्यार्थी हो, it doesn't matter to that कि आप किस क्लास के विद्यार्थी हो, अगर आपको उर्दू लिखने पढ़ने नहीं आता है तो एक बहुत ही ज़बरदस्त इन्होंने बात बोला कि आप इसी प्लेटफॉर्म पर एक प्लेलिस्ट मिलेगा उर्दू फॉर बिगिनर्स के नाम से, वहाँ से आप जाइए और पूरे चालीस वीडियो को बीस दिन के अंदर देख लीजिए। उस वीडियो को जैसे ही आप देख लेंगे कि आपको बीस दिन के बाद ऐसा लगेगा कुछ मतलब अमेजिंग सा लगेगा, कुछ ऐसा लगेगा कि कुछ मैजिक हो गया, कुछ जादू हो गया, ठीक है ना। जैसे आंख बंद डिब्बा गायब वाला जो जादूगर <laughs> दिखाते हैं उस तरीके से आपको लगेगा कि मतलब कुछ मैजिक सा हो गया। आपको लिखने पढ़ने मतलब हर तरीके से, यहाँ तक कि इवन पढ़ाने को भी आ जाएगा आपको उर्दू, और इतने कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि अब इनका जो वीडियो जितना भी है क्लास टेंथ वाले या ट्वेल्व वाले विद्यार्थी दोनों के लिए मैं कह रहा हूँ कि जो भी कंटेंट वाली वीडियो है या जितने भी अपलोडेड ऑब्जेक्टिव वाला वीडियो, सब के सब जो है ना देखने में मात्र पंद्रह से बीस दिन लगेंगे और पूरा का पूरा बढ़िया से आपकी तैयारी हो जाएगी। और तो और इन्होंने एक और बात बोली कि कल से, कल सोमवार है, ठीक है, तो कल ग्यारह तारीख से आप सभी क्लास ट्वेल्व वाले विद्यार्थियों का लाइव होने वाला है। तो लाइव में चाहे जैसा भी विद्यार्थी हो जरूर जुड़े। अच्छा देखिए, इनकी बातों को थोड़ा सा मैं और एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ।
मैं भी जब पढ़ाई करता था तो मेरे को लगता था कि मतलब एग्ज़ाम नज़दीक आएगा तो मैं तैयारी करूँगा, but there is nothing as such. देखिए, जो बच्चे विद्यार्थी जितने भी हैं जो स्टार्टिंग से ही मेहनत करते हैं तो ऐसा लगता है कि मतलब कि वो लोग बहुत अच्छे हैं, लेकिन जो विद्यार्थी तीन महीना में भी अगर चाहे तो तैयारी कर सकता है, ठीक है ना, ज़रूरी नहीं है। क्योंकि वो क्या होता है ना, जो स्टार्टिंग से तैयारी करता है ना, उसके कंपैरिजन में जो विद्यार्थी तीन महीने में तैयारी करने का जो अपना रूटीन प्लान सेट करता है तो वो पहले नर्वस हो जाता है ये सोच करके कि ये एक साल से दौड़ रहा है और मैं तीन महीने में दौड़ करके उसके मुकाबले में कैसे आ सकता हूँ। लेकिन ये सोचना गलत है। क्या ये मैं सही बोल रहा हूँ कि नहीं? तो तीन महीना में भी तैयारी आप करके, दो महीना में भी तैयारी करके बहुत अच्छा नंबर लेकर आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि इन्होंने अपना प्लान बताया और उसी प्लान को मैंने फिर अपने ज़ुबानी मैंने आप तक पहुंचाने की कोशिश किया। और तो और मान के चलिए कि सिर्फ कहना कहना और या सुन करके अपने आप में मोटिवेट होना ये मायने नहीं रखता है, मतलब इस पर काम करना होता है, काम कीजिए। लाइव में जुड़ने की जहाँ तक बात है तो लाइव में जुड़ने के लिए मैं एक इसको थोड़ा सा और बातों को बढ़ा रहा हूँ। जैसे कि बात क्या होता है ना, इन्होंने कहा कि लाइव में जरूर जुड़िएगा, जो जानते हैं उर्दू वो भी, जो नहीं जानते हैं क्योंकि उर्दू ले चुके हैं उन्हें सौ नंबर में मान के चलिए निन्यानवे पंचानवे प्लस अगर नंबर लेकर के आना है तो उन्हें लाइव में जोड़ना होगा। क्योंकि होता ही है ना कि जब ऑब्जेक्टिव बार बार देखने से ना वो दिमाग में बैठ जाती है कि हाँ इस चैप्टर से इस तरीके का ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है और ग्रामर से इस तरीके का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इनका कहना था कि आप लाइव में जरूर जुड़िएगा। लाइव में जुड़ने से और सुनने से देखने से समझ में आ जाती है कि प्रश्न पूछा किस तरीके से जाता है। एनीवे, इस बातों को मैं एक और बात बता रहा हूँ, जैसे कि अगर आप जिस गली से जब गुजर जाते हैं ना तो वो गली से अगर चार पाँच साल बाद भी अगर आपको गुजारा जाएगा ना तो आपको थोड़ा सा आभास जरूर हो जाएगा कि मैं इस गली से शायद कभी गुजरा था। तो होता ये ज़रूर है कि एक प्रश्न के साथ जब उत्तर को माने कंप्रोमाइज़ करके दिमाग में बैठाया जाता है ना, तो ऐसा लगता है कि शायद उत्तर देख करके प्रश्न याद आ जाए या प्रश्न देख करके उत्तर मैचिंग होने लगता है और ऐसा लगता है कि शायद यही उत्तर होगा, तो ऑब्जेक्टिव बहुत बढ़िया से मतलब हो जाता है। तो आप हमें सबसे पहले बताइए कि चलिए ये तो बातें अच्छी थी और आपने बताया कि किस तरीके से तैयारी करना। विद्यार्थियों का मन में एक और भी प्रश्न होता है कि उर्दू अगर हम लिख रहे हैं तो लाइन छोड़ कर लिखें या लाइन सटा सटा कर लिखें, ये एक बहुत छोटा सा क्वेश्चन होता है जो विद्यार्थी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं, तो ये बताइए।
ये तो बात बिल्कुल सही है।
हाँ।
बहुत सारे जितने भी विद्यार्थी हैं सभी के मन में ये कंफ्यूजन होता है कि हम लाइन सटा कर लिखें या फिर लाइन छोड़ कर लिखें।
हाँ। हाँ।
तो देखिए ये आप पर डिपेंड करता है, आपकी मर्ज़ी है, आप लाइन छोड़ कर भी लिख सकते हैं और बिना लाइन छोड़े भी लिख सकते हैं। बस आपके वो फ़ॉन्ट पर डिपेंड करता है कि आपका अगर फ़ॉन्ट छोटा है तो आप लाइन सटा सटा कर मतलब बिना लाइन छोड़े ही लिखें, और अगर आप लोगों का मतलब उर्दू का राइटिंग जो फ़ॉन्ट है वो बड़ा बड़ा है तो आप क्या करें, आप लाइन छोड़ छोड़ कर लिखें, ठीक है।
हम्म, हम्म, हाँ, बिल्कुल।
तो इस तरीके से, हालांकि मैं अपने तरफ से अगर राय दूं तो मेरी राय यही है कि आप लाइन छोड़ कर ही लिखें। इस तरीके से जब आप बिना लाइन छोड़े लिखते हैं ना तो आप सारा बात लिख लेते हैं, मान लीजिए क्वेश्चन का आंसर जो एक पेज में अटने वाला था वो आप बिना लाइन छोड़े लिखते हैं तो वो आधे पेज में ही अट जाता है, ठीक है।
बिल्कुल।
तो इस वजह से आपका ज़्यादा मतलब कि इस तरीके से अगर आप बिना लाइन छोड़े लिखते हैं तो हो सकता है कि नंबर कम मिल जाए, और वहाँ पर जो एग्ज़ामिनर होता है, जो कॉपी चेक करता है, कॉपी चेक करने वाला, उ, उसको कंफर्टेबल फील नहीं होता है, वो उसको समझ में नहीं आता है क्या लिखा है बच्चा, ठीक है।
उसको कंफर्टेबल फील नहीं होगा। हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
तो इस वजह से आप क्या करें, लाइन छोड़ कर ही लिखें, इस तरीके से साफ साफ दिखाई देता है।
हाँ बिल्कुल। चलिए, तो एक और प्रश्न है, जैसे कि आप के जो प्रश्न था वो मैंने पूछ लिया कि लाइन छोड़ कर लिखें कि लाइन सटा सटा कर लिखें, तो इन्होंने कहा कि अगर लाइन छोड़ करके भी और सटा कर दोनों कंडीशन में आप सही हैं, लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। बट अगर आप लाइन छोड़ छोड़ कर लिखते हैं तो पेज भी भर जाएगा और आपको नंबर भी फुल मिल जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि वहाँ पर क्या है ना कि अपने फीलिंग को दिखाने के बजाय आप लिख करके आइए, क्योंकि लोगों को सुनाई कम दिखाई ज़्यादा देता है, राइट, ये बातें हैं। तो ये चीज़ें आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा। अगला प्रश्न है, विद्यार्थी के आ, मन में एक और प्रश्न होता है कि जो उर्दू लिखा जाएगा वो प्रश्न भी लिखा जाएगा और उत्तर भी लिखा जाएगा, या डायरेक्ट प्रश्न का उत्तर लिख कर दिया जाएगा तो सही रहेगा कि कैसा रहेगा, ये आप अपना सलाह बताइए।
जी, मेरी राय तो यही है कि आप क्वेश्चन ना लिखें।
हम्म।
क्वेश्चन क्या ज़रूरी है लिखना, जबकि क्वेश्चन पेपर में तो क्वेश्चन ऑलरेडी ठीक है, तो क्वेश्चन ना लिखे, डायरेक्ट जितना नंबर क्वेश्चन का आंसर आप लिखना चाहते हैं वो क्वेश्चन नंबर डाल दें, ठीक है, और डायरेक्ट आंसर लिखना आप स्टार्ट कर दें, ठीक है।
समय भी, समय भी ज़्यादा मतलब, हम्म,
इस तरह से आपका समय भी बचेगा और उसके बाद से आप प्रभावी तरीके से, इफ़ेक्टिव तरीके से आप क्वेश्चन का आंसर लिख भी पाएंगे, ठीक है, समय बचने के साथ साथ।
बिल्कुल, हाँ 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 हाँ, ये चीज़।
Thank you.
तो मेरा एक और प्रश्न है, आ, प्रश्न तो बहुत सारे हैं और वीडियो लंबी भी हो सकती है, ठीक है। तो मेरा एक और प्रश्न है कि जैसे कि जो कल से आप लाइव शुरू करने वाली हैं, इस लाइव क्लास में मान करके चलिए कि जो बच्चे बिल्कुल फ्रेश हैं और जो सोचा है कि अब जो है कि लाइव क्लास से मैं शुरुआत करने वाला हूँ, तो जो बच्चा बिल्कुल ट्वेल्थ क्लास उर्दू का माने एक भी चैप्टर नहीं पढ़ा है, तो अगर कल से लाइव क्लास में अगर आपके साथ जुड़ रहा है तो क्या उसको समझ में आएगा प्रश्न का उत्तर या नहीं समझ में आएगा, कैसे क्या मतलब होगा, उनके लिए क्या आप संदेश देना चाहेंगे?
जी जी देखिए, अगर आप ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में एक भी चैप्टर नहीं पढ़े हैं, बच्चा मतलब स्टूडेंट अगर कोई भी चैप्टर नहीं पढ़ा है ट्वेल्थ क्लास में, तो फिर आप अगर कल से लाइव जुड़ते हैं तो ऐसा नहीं है कि चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, क्योंकि हर एक क्वेश्चन को डीपली समझा कर आंसर बताया जाता है ताकि स्टूडेंट को समझ में भी आए और उसी वक्त वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर याद भी हो जाए, ठीक है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, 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 बिल्कुल।
तो अगर आप चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो ये तो ऑफकोर्स आपको चैप्टर कंप्लीट करना ही है, लेकिन कल से लाइव में ज़रूर जुड़ें, ठीक है।
हम्म,
ऑब्जेक्टिव करने से फ़ायदा ये होगा कि आप लाइव में जुड़ कर करेंगे तो B B C C student लगाते हैं ना कि इसका आंसर बी बी होना चाहिए, सी सी होना कॉन्फिडेंस आना आता है इस तरह।
हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ। तो वो डायरेक्ट कॉन्फिडेंस आता है। हाँ।
और जब यही कॉन्फिडेंस बना रहता है ना तो वो जब एग्ज़ाम हॉल में बैठते हैं तो डायरेक्ट उनको वही चीज़, मतलब वो डर वाली फीलिंग नहीं आती।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जब कॉन्फिडेंस बना रहता है तो डायरेक्ट टिक कर देते हैं कि इसका बी होगा, इसका सी होगा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। तो एक और चीज़ आप कंफर्म कर दीजिए इसके बाद कि लाइव में जुड़ने वाले विद्यार्थियों को ज़्यादा बेनिफिट होता है या लाइव के बाद जो वीडियो अपलोड हो जाता है, अपलोडेड वीडियो देखने वाले को ज़्यादा फ़ायदा होता है? मतलब दोनों में मतलब किसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है?
ऑफ कोर्स जो लाइव में जुड़ रहे हैं उन्हीं विद्यार्थियों को ज़्यादा फ़ायदा होता है, क्योंकि लाइव में वो जो क्वेश्चन का आंसर उन्हें समझ में नहीं आ रहा है अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं और लाइव में उन जितने भी डाउट्स है उसका उसको मैं क्लियर कर सकती हूँ।
हम्म। हम्म।
लाइव में जितना भी क्वेश्चन कराया जाता है उसको समझ, अगर समझ में नहीं आ रहा है तो फिर क्वेश्चन पूछेंगे चैट सेक्शन में कि हाँ ये चीज़ें हमें नहीं समझ में आई, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म।
तो इस तरह से कन्वर्सेशन टाइप का हो जाता है कि अगर स्टूडेंट को नहीं समझ में आए तो वो डायरेक्ट लिख कर पूछ लिया।
हम्म। बिल्कुल।
अब बाद में अपलोडेड वीडियो अगर आप देखते हैं तो फिर आप कैसे चैट सेक्शन में लिख कर पूछ सकते हैं जबकि वो अपलोड हो चुका है, लाइव ख़त्म हो चुका है, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
तो ये बेनिफिट है कि आप सबसे पहले तो ऑब्जेक्टिव समझ में आती है और अगर नहीं समझ में आया तो आप चैट सेक्शन में लिख कर अपने कन्फ्यूज़न को क्लियर कर सकते हैं।
बिल्कुल। तो अ, मान करके चलिए कि क्लास टेंथ एंड ट्वेल्व में दोनों में एक चीज़ तो डिसाइड हो गया कि कल शाम अ, चार बजे जो है कि आप लाइव लेने वाली हैं और सारे क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थी जो जुड़ने वाले हैं, तो ये तो संदेश सबको मिल चुका है और आप अपने माध्यम से भी बता चुकी हैं और इसका कम्युनिटी पोस्ट भी हो चुका है। तो अ, टाइम शेड्यूल हो सकता है कि विद्यार्थियों के साथ अगर कोई दिक्कत होगी तो वो कमेंट करके बताएंगे, तो टाइम इधर उधर हो सकती है। तो क्या टाइम इधर उधर हो सकती है या फिर वही समय रहेगा? कैसे मतलब आप उसको मैनेज करेंगे? अगर मान के चलिए कि विद्यार्थी चार बजे ना कह करके पाँच छः बजे, या टाइम में फ्लेक्सिबिलिटी है या नहीं है?
ऑफ कोर्स टाइम में फ्लेक्सिबिलिटी है।
हम्म।
कल शाम चार बजे से लाइव लिया जाएगा। अगर स्टूडेंट को लगता है कि नहीं शाम चार बजे टाइमिंग सही नहीं है, मतलब फ्री नहीं रह रहे हैं वो, तो टाइम में फ्लेक्सिबिलिटी है, ऑफ कोर्स चेंज हो सकता है। कम्युनिटी पोस्ट कर दिया जाएगा, चार टाइम दे दिया जाएगा, चार टाइम में जिस पर भी ज़्यादा वोटिंग आएगा उस टाइम को सेलेक्ट कर लिया जाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट हैं आप लोग भी रेडी हो जाइए कल शाम चार बजे लाइव करने के लिए। और अगर देखा जाएगा टाइम में फ्लेक्सिबिलिटी आ सकती है, मतलब टाइम को चेंज करने वाली बात आती है तो कम्युनिटी में पोस्ट कर दिया जाएगा, आप लोग खुद वोटिंग करेंगे तो जिस पर ज़्यादा वोट आएगा तो वो टाइम सेलेक्ट कर लिया जाएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। अच्छा, एक और प्रश्न है, जैसे कि बहुत ज़्यादा मतलब ये कॉम्प्लिकेटेड प्रश्न है जो एग्ज़ाम के करीब आकर के बच्चे बहुत ज़्यादा डाउट में हो जाते हैं। जैसे कि एक प्रश्न है कि बच्चे जब एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं तो उर्दू की जैसे ही कॉपी मिलता है तो वो एक प्रश्न वहाँ उनके मन में खटकता है कि मैं अगर पेज है, मान के चलिए कि एक कॉपी मैंने ले लिया, ठीक है ना, मान के चलिए एक कॉपी ले लिया, तो दायां साइड से लिखे कि बायां साइड से लिखे, ये प्रश्न बहुत कॉम्प्लिकेटेड लगता है स्टूडेंट के लिए कि क्या मतलब किस तरीके से इसको किया जाए। तो क्लास टेंथ वालों के लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, ट्वेल्व क्लास वाले तो बिल्कुल मतलब मान के चलिए टेंथ क्लास में एग्जाम दिए रहते हैं उनको अनुभव हो जाता है, बट क्लास टेंथ वाले के साथ ये दिक्कत होती है। तो दाएँ से लिखा जाए कि बाएँ से लिखा जाए, ये आप थोड़ा क्लियर कर दीजिए।
जी देखिए, उर्दू लैंग्वेज जो है वो ऑफ कोर्स दाएं से बाएं की तरफ लिखा जाता है। हिंदी तो बाएं से दाएं लिखा जाता है, तो हिंदी में तो ऑफ कोर्स आप जानते हैं कि हाँ बाएं से दाएं लिखना है, लेकिन तो बस उसका अपोजिट चले जाना है।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। तो जस्ट उसका अपोजिट जाना है, हम्म, मतलब कॉपी को पलट देना है, कॉपी को पलट।
आपको आंसर शीट, जी आंसर शीट जो मिलेगा उस पर जो भी रोल नंबर रोल कोड भरना है आप भर देंगे और उसके बाद से डायरेक्ट आप पीछे पलट देंगे आंसर शीट को और पीछे से लिखना शुरू करेंगे, यानी कि दाएं से बाएं। ठीक है,
अच्छा, एक और प्रश्न है, बच्चे बहुत ज़्यादा मतलब इस बात को भी क्वेश्चन जो है ना ये पूछते हैं कि उर्दू का हैंडराइटिंग कैसे सुधारा जाए, मतलब हैंडराइटिंग सुधारने का क्या उपाय है, कोई मतलब कोई तरीका बताइए, उसके लिए मतलब क्या करना होगा, बताइए।
बहुत अच्छा सवाल है। उर्दू का हैंडराइटिंग सुधारने का मैं उर्दू फॉर बिगनर्स वाले सीरीज़ में ही बताई थी कि कैसे आप जो है उर्दू का हैंडराइटिंग सुधार सकते हैं। और मुझे लगता है कि अगर उस सीरीज़ को अगर आप देखेंगे तो उर्दू का हैंडराइटिंग भी आपका सुधरेगा और अगर आप उर्दू पढ़ना लिखना नहीं जानते हैं वो भी सीख सकते हैं। हालांकि यहाँ पर शॉर्टकट में मैं इतना बता दूं कि उर्दू का अगर आप हैंडराइटिंग सुधारना चाहते हैं तो आपको लिख लिख कर प्रैक्टिस करनी होगी। और सबसे पहले जितने भी जिस तरह हैंडराइटिंग सुधारना है तो हर एक हर्फ, हर एक एक लेटर को लिखना होगा, बार बार लिख कर प्रैक्टिस करना होगा। जैसे कि इंग्लिश में ए बी सी डी होता है, हिंदी में क ख ग होता है, तो उसी तरीके से उर्दू में अलिफ बे जो होता है ना, उसको अलिफ को बार बार आप लिखें, ठीक है, बार बार लिखेंगे, बे को बार बार लिखेंगे ताकि वो प्रैक्टिस हुआ रहेगा, टेढ़ा नहीं होगा।
हम्म, हम्म, हाँ हाँ, ताकि हम्म,
अलिफ कभी कभी ऐसे लिख देता है स्टूडेंट, कभी ऐसे, ठीक है, तो बार बार लिख कर प्रैक्टिस करेगा ना तो प्रैक्टिस हुआ रहेगा तो उसी डायरेक्शन में लिखेगा, ठीक है।
हम्म, हाँ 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 हाँ, बिल्कुल बिल्कुल
तो इस तरीके से बार बार हर्फ को यानी कि लेटर्स को लिख कर प्रैक्टिस करेंगे तो आपका हैंडराइटिंग में सुधार हंड्रेड परसेंट आएगा।
बिल्कुल। एक और प्रश्न है कि मान करके चलिए कि जो भी क्लास टेंथ के विद्यार्थी हैं और ट्वेल्थ क्लास के विद्यार्थी हैं, तो जो हंड्रेड मार्क्स का उर्दू होता है उसमें कितना परसेंट कंटेंट से रहता है, बुक से रहता है, और कितना परसेंट ग्रामर से रहता है, मतलब ग्रामर ज़्यादा प्रभावी होता है या बुक ज़्यादा प्रभावी होता है या दोनों प्रभावी होता है, दोनों कंडीशन में क्या है, मतलब ये चीज़ों को थोड़ा सा आप जो मन में चल रहे जो भ्रांतियां हैं इसको थोड़ा सा दूर करने की कोशिश कीजिए।
देखिए, क्लास टेंथ की बात हो या फिर ट्वेल्थ की बात हो, ग्रामर और कंटेंट दोनों प्रभावी होता है, दोनों से क्वेश्चन पूछा जाता है।
बिल्कुल। अच्छा। हम्म हम्म।
अब दोनों आपके लिए पढ़ना ज़रूरी है। अगर आप ग्रामर छोड़ देते हैं और कंटेंट नहीं पढ़ते हैं या फिर कंटेंट छोड़ देते हैं ग्रामर पढ़ते हैं, तो किसी भी सिचुएशन में लॉस आपका ही होगा, ठीक है, क्योंकि ग्रामर नहीं पढ़ेंगे तो ग्रामर से क्वेश्चन छूटेगा, कंटेंट नहीं पढ़ेंगे तो कंटेंट से क्वेश्चन छूटेगा, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो दोनों पढ़ना ज़रूरी है। अब यहाँ पर बात आती है कि कौन सबसे ज़्यादा प्रभावी है, ठीक है, ग्रामर की कंटेंट।
हाँ हाँ हम्म। हम्म हम्म।
तो प्रभावी तो ऑफ कोर्स कंटेंट ही होगा, क्योंकि चैप्टर किस लिए दिया गया है।
हम्म हम्म हाँ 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 हाँ
टेंथ क्लास के उर्दू में थर्टी एट चैप्टर है सोचिए, और ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में फोर्टी चैप्टर है, चालीस चैप्टर उर्दू में, आप सोच सकते हैं।
हाँ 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 हाँ
तो इतना ज़्यादा चैप्टर किस लिए दिया गया है? पढ़ने के लिए और उससे क्वेश्चन घुमा घुमा कर पूछने के लिए। जो एग्जामिनर है आसान क्वेश्चन पूछ देगा तो बच्चे आसानी से आंसर लिख कर तो चले ही आएंगे, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
तो घुमा घुमा कर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पर सिंपली क्या है कि कंटेंट से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं और जो ग्रामर है, मतलब मान लेते हैं हंड्रेड परसेंट है उर्दू, ठीक है, तो उसमें से थर्टी थ्री परसेंट ग्रामर यानी कि कवायद से क्वेश्चन पूछा जाता है और बाकी जितना भी है वो कंटेंट से रहता है, ठीक है। यानी कि तैंतीस परसेंट आप अपने माइंड में फिट कर लीजिए कवायद यानी कि ग्रामर से क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो ग्रामर का एक सीरीज़ अलग चलता है और कंटेंट का एक सीरीज़ अलग चलता है। तो इसी वजह से दो सीरीज़ में लेकर चलती हूँ, ग्रामर का और कंटेंट का। जैसे कि टेंथ क्लास के उर्दू का चैप्टर वाइज जो है ना वीडियो अलग मिलेगा आपको, वो प्लेलिस्ट अलग मिल जाएगा, और उर्दू कवायद जो आप लोगों को पढ़ाया गया है तो उसका प्लेलिस्ट आप लोगों को अलग मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी वजह से दोनों चीज़ें मैं लेकर चलती हूँ ताकि क्वेश्चन कहीं से भी ना छूटे।
बहुत अच्छी बात है। एक और प्रश्न है, प्रश्न तो बहुत सारा है लेकिन मैं पूछते जा रहा हूँ, आपको जवाब देना है।
कोई बात नहीं।
और हो सकता है विद्यार्थी जितने भी क्लास टेंथ हो, ट्वेल्व हो, ठीक है ना, आ, अगर मान के चलिए कि इस एपिसोड में, अगर मान के चलिए इस Sunday talk के वीडियो में अगर आपके मन लायक कोई क्वेश्चन का सॉल्यूशन नहीं मिल पाया तो कोई बात नहीं, इस वीडियो में आप कमेंट कर दीजिएगा, उस कमेंट को मैं पिक करूंगा और लिखूंगा और फिर मैं प्रश्न दूसरे Sunday talk के वीडियो में Muskaan mam को बैठाऊंगा और सारे प्रश्नों का जवाब इन्हीं के माध्यम से दिलवाऊंगा। एक प्रश्न है कि वो जो ओ एम आर सीट आता है ये बच्चों के लिए माथामारी बन जाता है, मतलब वो जो गोल गोल करना है तो वो गोल गोल करने वाला मतलब ब्लू से करें कि ब्लैक से करें, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन चलता है। तो बच्चों को थोड़ा सा बताया जाए, जो क्लास टेंथ के विद्यार्थी हैं उनके साथ थोड़ा सा बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है कि वो ब्लू से कि ब्लैक से,
जी बिल्कुल,
मतलब ये बताना होगा।
बहुत आसान सवाल है। देखिए, सिंपल क्लास टेंथ वालों के लिए ही ये कॉम्प्लिकेटेड लगता है क्योंकि ट्वेल्थ क्लास वाले विद्यार्थी ऑलरेडी एक बार बोर्ड एग्जाम दे चुके होते हैं, <laughs> ठीक है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ
तो बात आती है कि ब्लू या फिर ब्लैक, कौन से कलम से हम ओ एम आर शीट का गोला लगाएं, ठीक है।
हम्म,
तो रेड पेन छोड़कर ब्लू या फिर ब्लैक दोनों में से कोई भी कलर के पेन से आप गोला भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
कोई
लेकिन ध्यान रहे रेड कलर के कलम से बिल्कुल भी घेरा नहीं लगाना है, ठीक है।
बिल्कुल
आप ब्लू लेकर जा रहे हैं तो ब्लू से गोला लगा दें, ब्लैक पेन लेकर गए हैं तो ब्लैक पेन से गोला लगा दें।
हाँ
ऑफकोर्स आपका मार्क्स कटेगा नहीं, ठीक है। सिंपली आप लोगों को फुल मार्क्स मिलेगा।
अच्छा, एक और है कि जैसे कि ये जो ओ एम आर सीट वाला जो झमेला है ना, थोड़ा सा बड़ा अजीब लगता है। मान के चलिए कि टोटल जो उर्दू में मान के चलिए कि पचास नंबर ऑब्जेक्टिव है और पचास नंबर कंटेंट प्लस ग्रामर से मिला करके होता है, तो ये तो बहुत अच्छा है कि मतलब ऑब्जेक्टिव डायरेक्ट सही और डायरेक्ट गलत होता है। तो ऑब्जेक्टिव एक बहुत बढ़िया मतलब आयोग की तरफ से एक लालच देने वाला मतलब ये समझिए तो एक फंडा है। तो बच्चे बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव तैयार करके भी जाते हैं, लेकिन यहाँ पर मुश्किल क्या हो जाती है कि पचास के जगह पर साठ सत्तर प्रश्न लाइन बाय लाइन से जो है ना रंग के चला आता है। तो हाँ, तो फिर इसमें नंबर आयोग की तरफ से कैसे मिलता है, ये क्या इसका मतलब जवाब है? थोड़ा सा बच्चों को इस चीज़ से फ्री कर दिया जाए। और कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं जो सोचते हैं क्या कि मैंने पचास का आंसर देना था तो मैं पचास दे करके आ गया हूँ तो वो सही है, या फिर पचास की जगह पर साठ दे दिया हूँ ये गलत है। मन में चूँकि क्या होता है ना कि पचास की जगह पर पचास दे दिया तो वो सोचता है मैं तो पचास पूछा था, मैंने पचास का आंसर दे दिया, अब पचास में उसका कितना सही होगा उतना ही सही होगा, गलत होगा तो उतना गलत हो जाएगा। लेकिन पचास की जगह पर अगर साठ दे दिया तो पचासी नंबर मिलेंगे या साठ नंबर मिलेंगे, <laughs> ये मन में प्रश्न थोड़ा सा उठता है। दूसरा नंबर ये चीज़ कि मान के चलिए कि पूरे हंड्रेड ऑब्जेक्टिव रहता है जिसमें पचास वैकल्पिक हो जाता है, तो अगर हंड्रेड का हंड्रेड मार करके आ जाए तो किस तरीके से आयोग की तरफ से नंबर मिलता है, वो गलत हो जाता है या फिर नंबर मिलता है, क्या होता है? ये सारी भ्रांतियों को थोड़ा सा दूर कीजिए।
देखिए, ये तो बात है कि ओ एम आर वाला सिस्टम जो है ना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है और ख़ास तौर से ये क्लास टेंथ वाले विद्यार्थियों को कॉम्प्लिकेटेड लगता है।
हम्म, हम्म, हाँ, हाँ, हम्म,
तो सबसे पहली बात कि वो जो क्वेश्चन पूछा जाता है, मतलब उर्दू का पेपर है तो उसमें पचास परसेंट सब्जेक्टिव और पचास परसेंट ऑब्जेक्टिव।
हम्म,
अब ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें सौ क्वेश्चन होते हैं, यानी कि सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन पेपर में साफ साफ लिखा रहता है कि सौ में से किन्हीं पचास सवालों का आप जवाब दीजिए, ठीक है, वो पहले ही लिख दिया है, ठीक है।
हम्म, ठीक, हम्म, हम्म, हम्म,
अब स्टूडेंट क्या करते हैं, अब जो स्टूडेंट पढ़े हैं वो जिनको लगता है कि हाँ ये हमारे हिसाब से सही है क्वेश्चन, मतलब वो चुन चुन कर पचास सही कर लिए तो उनके लिए तो ठीक है।
हम्म, हम्म,
लेकिन जो विद्यार्थी ये सोचते हैं कि पचास में मार लिया हूँ और दस एक्स्ट्रा मार लेता हूँ या फिर बीस एक्स्ट्रा मार लेता हूँ, यानी कि पचास की जगह साठ सत्तर अस्सी इवन सौ ही वो टिक करके चले आए, गोला लगा के चले आए, यानी कि सौ के सौ सवालों का जवाब वो लिख कर चले आए, घेरा लगा कर चले आए।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो फिर यहाँ पर क्या होता है, अगर आप पचास से <laughs> ज़्यादा सवालों का घेरा लगा कर चले आए हैं, पचास से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का जवाब का ओ एम आर शीट जो मतलब पचास से ज़्यादा सवालों का जवाब जो है ना आप दे कर चले आए हैं ओ एम आर शीट में, तो आप लोगों को पचास ही क्वेश्चन का जो है ना मार्क्स मिलेगा।
हम्म, अच्छा, हाँ, हाँ,
जो आप पचास से एक्स्ट्रा लगाए हैं साठ सत्तर,
हम्म, तो उसके बाद काउंट नहीं होगा।
उसके बाद से काउंट नहीं होगा, वो स्टार्टिंग से काउंट होता है।
अच्छा, अच्छा, हाँ,
क्वेश्चन नंबर वन है, अब मान लीजिए आप साठ सत्तर लगा दिए हैं, फिर सौ ही लगा दिए हैं, तो स्टार्टिंग से काउंट होगा।
तो स्टार्टिंग से काउंट,
क्वेश्चन नंबर वन है ना, उसका आंसर आप दिए हैं तो वन से स्टार्ट होगा, और स्टार्टिंग से पचास तक काउंट हो और उसमें जितना आप लगाए हैं और जितना गलत है जितना सही उस हिसाब से आप लोग को मार्क्स मिल जाएगा।
हाँ, पचास हाँ। अब उसके आगे नहीं हाँ हाँ हाँ।
अब उसके बाद से पचास के बाद आप जितना घेरा लगाए हैं या फिर नहीं लगाए हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, चाहे वो सही हो या फिर गलत हो, उसका मार्क्स नहीं मिलने वाला है, ठीक है।
हम्म, हाँ, चाहे वो सही हो या गलत हो। हाँ। लेकिन ऐसा नहीं ना है कि मतलब वो ओ एम आर पेंडिंग चला जाए उसे नंबर ना मिले, ऐसा नहीं ना होगा।
नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है, नंबर तो ऑफ कोर्स मिलेगा, बस आप पचास से ज़्यादा लगा दिए हैं तो पचास से जो ज़्यादा लगाए हैं उसका नंबर नहीं मिलेगा।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
एक से लेकर पचास तक काउंट होगा और उसमें जितना सही है उतना नंबर आप लोगों को मिल जाएगा, लेकिन रिज़ल्ट में कोई ये नहीं होता है कि रिज़ल्ट आएगा नहीं, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म,
तो जितने भी क्लास टेंथ के विद्यार्थी हैं, ऑफ कोर्स स्पेशली मैं क्लास टेंथ वालों को ही कहूँगी कि आप पचास से ज़्यादा सवालों का <laughs> जवाब ओ एम आर शीट में टिक करके, हाँ, पचास से ज़्यादा सवालों का जवाब ओ एम आर शीट में लगा कर ना आए।
देना मतलब समय का व्यतीत करना होता है, मतलब समय का।
जो आपको लगता है जिस पर आपको हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस है कि सवाल का यही आंसर सही है, ठीक है, तो आप चुन कर पचास सवालों का जवाब दीजिए, उसके बाद से बात ख़त्म, ठीक।
हाँ हाँ बिल्कुल वहीं लगाएँ, समय की बिल्कुल हाँ। तो कुल मिला जुला करके Muskaan mam का यही कहना है कि अगर आप ओ एम आर सीट जा रहे हैं, अगर भर के पूरा रेडी कर लिया और आप क्वेश्चन का आंसर देने के लिए जा रहे हैं, तो आप अगर 50 से अधिक घेरा लगाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपका ओ एम आर पेंडिंग नहीं जाएगा, आपको नंबर ज़रूर मिलेगा, आपका रिजल्ट फंसने वाला नहीं है। लेकिन इसका टर्म एंड कंडीशन ये है कि आयोग के तरफ से डायरेक्ट साफ साफ बात को लिख दिया गया कि पचासी प्रश्नों का उत्तर देना है, लेकिन पचास से अधिक अगर आप दे रहे हैं तो Muskaan mam का कहना है कि शुरू से लेकर के, यानी एक नंबर प्रश्न से लेकर के पूरा लाइन बाय लाइन से पचास गो स्कैन करेगा, क्योंकि स्कैनिंग मशीन से ही जो है ना ओ एम आर चेक किया जाता है और नंबर काउंट हो जाता है। तो स्टार्टिंग से पचास, अब पचास के बाद अगर आप कितना सही लगाए हैं कितना गलत, मान के चलिए पचासी के बाद आप सही लगाए हैं, बाकी पचास के पहले गलत, तो यहाँ पर आपका एक से लेकर पचास तक के बीच में जितना सही होगा वहीं जो है ना फिल्टर करके चला जाएगा और वो नंबर ऐड हो जाएगा। और पचास के बाद चाहे आप पचास और लगा दिए हों, पूरे हंड्रेड को घेरा लगा दिए हों, तो एक तो समय की बर्बादी और दूसरा नंबर ये चीज़ हुआ है कि आप क्या किए हो कि जो एक्स्ट्रा माने मान के चलिए पचास के बाद जो सही लगा है वो आपको लॉस जाएगा, वो आपका समय का बर्बादी है, प्लस नंबर भी नहीं मिलेगा। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपका ओ एम आर सीट फंसेगा, ऐसा नहीं है, ये क्लियर है ना। दूसरा नंबर कि हम भी ये कहना चाहेंगे कि आप जब भी ओ एम आर भरने के लिए जाए तो जो प्रश्न आपको याद है वही चीज़ का आंसर लगाइए जिस पर कॉन्फिडेंस है। हाँ, दस पाँच एक्स्ट्रा लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पचास के अंदर ही अंदर है। लेकिन पचास जैसे पार करेंगे, एक से लेकर पचास तक काउंट कर लेगा और नंबर ऐड कर लेगा, तो इसे आप ही का लॉस है। तो ये क्लियर हो गया। एक और प्रश्न है कि मान के चलिए कि जो पेपर लिखा जाता है, नो प्रॉब्लम कि वो किस सब्जेक्ट का पेपर लिख रहा है, बट यहाँ पर आ, सभी विद्यार्थियों को आप सलाह देना चाहें कि मान के चलिए कि बहुत सारे विद्यार्थी पूछते हैं कि मेरे को उसमें से कुछ ही प्रश्न का उत्तर याद रहता है, बाकी प्रश्न का उत्तर याद नहीं रहता है। तो एक मान लीजिए कि पहला प्रश्न का उत्तर मुझे याद नहीं है और डायरेक्ट पांचवा या सातवां नंबर प्रश्न का आंसर याद है, तो डायरेक्ट मैं पांचवा प्रश्न के बाद ठीक है ना, मैंने पांचों प्रश्न लिख सकता हूँ कि नहीं, प्रश्न का उत्तर लिख सकता हूँ कि नहीं। और पाँच के बाद फिर हमको याद आया कि दो नंबर प्रश्न का भी उत्तर मैं जानता हूँ, तो वो मैं लिख सकता हूँ, लिख सकती हूँ कि नहीं। ये लड़का लड़की दोनों का ये प्रश्न है कि ये पूछता है लोग कि मुझे मान के चलिए कि पाँच नंबर प्रश्न याद है तो मैं डायरेक्ट पाँच नंबर लिख सकता हूँ कि नहीं, और फिर पाँच के बाद मेरे को दो नंबर याद आया तो मैं दो नंबर लिख सकता हूँ कि नहीं। ये थोड़ा सा जो भ्रम चलता है इसको थोड़ा दूर किया जाए।
जी बिल्कुल। इनफैक्ट इसके बारे में मैं बहुत पहले बताई भी थी पिछले बैच के स्टूडेंट को। तो देखिए, अगर आपके पास क्वेश्चन पेपर है और क्वेश्चन नंबर वन का आंसर आपको नहीं पता है, क्वेश्चन नंबर टू का भी नहीं पता है, मान लेते हैं थ्री का भी आंसर नहीं पता है, डायरेक्ट फाइव का आंसर आपको पता है, तो आप डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर फाइव लिखिए, आंसर लिखिए और जवाब लिखना शुरू कर दीजिए। आप डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर फाइव का भी आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं है कि क्वेश्चन नंबर वन का ही आप सबसे पहले आंसर लिखेंगे और line by line one two three करके आप आंसर लिखते जाएंगे, नो प्रॉब्लम। आप क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर पता है उसको सबसे पहले उसका आंसर लिखिए, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर लिखिए। फिर अगर क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर लिख लिए तो कुछ देर के बाद आपको याद आया कि अरे दो का तो मुझे याद ही था, ठीक है, तो फिर आप क्या कीजिए, क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर लिखिए तो उसके जस्ट नीचे नंबरिंग डालिए क्वेश्चन नंबर टू और उसका आंसर लिखना शुरू कर दीजिए, ठीक है। नंबरिंग से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जो सवाल आपको पहले आता है वही पहले लिखें, ठीक है। ऐसा नहीं है कि one two three line by line करके ही आप आंसर लिखेंगे, जो सवाल आपको आता है सबसे पहले उसी को लिखें, उसी का जवाब लिखें।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज के इस Sunday talk वीडियो में जो कुछ भी वार्तालाप हुई, जो कुछ भी टॉकिंग हुआ, Sunday talk का ये वीडियो काफ़ी प्रभावी और यूज़फुल लगा होगा। मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि सारे प्रश्नों का उत्तर आपको मिल चुका होगा। अगर इसके बावजूद भी मान करके चलिए कि अगर कोई प्रश्न रह गया तो आप इस वीडियो के कमेंट में जाइए और कमेंट करके ये बताइए कि सर एक ये प्रश्न है जिसका उत्तर Muskaan mam से पूछ लीजिए। तो अगला Sunday talk की वीडियो में मैं Muskaan mam को बैठाऊंगा और फिर मैं इनसे बहुत सारे प्रश्न पूछूंगा और आपको ये जवाब मिल जाएगा। तो फिर हम आज इसी Sunday talk के वीडियो और इतना ही सारे प्रश्नों के साथ इस वीडियो को, इस सेशन को द एंड करते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Sunday talk नेक्स्ट प्रश्न के उत्तर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।